Cricket में कई बार ऐसा होता है कि किसी के आ जाने से किसी की जगह घिर जाती है। सीनियर खिलाड़ी के चलते जूनियर्स को आगे बढ़ने का मौका नहीं मिल पाता है। भारतीय टीम के बल्लेबाज और विकेटकीपर Dinesh Karthik की वापसी ने हर किसी को हैरान किया। खासकर आईपीएल में उन्होंने जिस तरह की बल्लेबाजी करी उसके बाद टीम इंडिया में उनकी वापसी हुई और साउथ अफ्रीका के खिलाफ उन्होंने जिस तरह का प्रदर्शन किया वो वाकई में हर किसी को हैरान कर गया। Dinesh Karthik बीते करीब 3 सालों से अपनी खराब फॉर्म को लेकर टीम इंडिया से बाहर चल रहे थे। इस बार आईपीएल 2022 में Dinesh Karthik जिस अंदाज में दिखे उसे देखकर सिलेक्टर्स ने उन्हें टीम इंडिया में सेलेक्ट करने के लिए मजबूर हो गए। आईपीएल 2022 में आरसीबी की तरफ से खेलते हुए Dinesh Karthik ने फिनिशर की भूमिका निभाई है और Dinesh Karthik की वापसी की वजह से 3 खिलाड़ियों की वो राह में रोड़ा बन चुके हैं। जी हां, जूनियर खिलाड़ियों को मौका नहीं मिल पा रहा है अब Dinesh Karthik की वजह से। आइए आपको बताते हैं आखिर किन 3 खिलाड़ियों पर Dinesh Karthik ने डाला है दबाव, या फिर दिनेश के आ जाने से किन खिलाड़ियों का हो रहा है करियर बर्बाद, मिल नहीं रहे हैं बराबर मौके। इसे खास रिपोर्ट में जानेंगे, आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आप भी है टीम इंडिया के बहुत ही बड़े फैन तो वीडियो को लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबाएं ताकि क्रिकेट जगत की तमाम बड़ी अपडेट आप तक पहुंचती रहे। चूंकि बात तो आप और हम सभी जानते हैं कि Dinesh Karthik एक ऐसे बल्लेबाज हैं जो भले ही इंटरनेशनल क्रिकेट में वापसी कर रहे हो, लेकिन ज्यादा लंबा करियर तो इनका नहीं रहने वाला है, क्योंकि ये वापसी कोई बड़ी वापसी नहीं है। Dinesh Karthik की उम्र काफी हो गई, इसलिए नए खिलाड़ियों को तराशने में टीम इंडिया ज्यादा बिलीव दिखाती है। चाहे आप गब्बर का उदाहरण देख लीजिए, शिखर धवन की परफॉर्मेंस बिल्कुल भी खराब नहीं है, लेकिन ये तो एक फैक्ट है कि टीम इंडिया नए खिलाड़ियों को मौका देगी ताकि वो एक लंबा कैरियर बना सके और लॉन्ग टर्म के लिए टीम इंडिया को एक पोजीशन पर खिलाड़ी मिल सके। Dinesh Karthik ने भले ही टीम इंडिया में वापसी करी हो, लेकिन इन 3 नए खिलाड़ियों के राह में वो रोड़ा बन चुके हैं, जो कहीं ना कहीं T20 world cup के लिए भी अपनी प्रबल दावेदारी पेश कर सकते हैं। Dinesh Karthik 37 वर्षीय खिलाड़ी है और इस खिलाड़ी की विकेट कीपिंग ने भी काफी निराश किया है। वो दीर्घकालिक विकल्प के रूप में Karthik का दावा भी हल्का नजर आता है। ऐसे में सवाल है कि क्या बीसीसीआई Dinesh Karthik को किनारे कर इन 3 युवा क्रिकेटरों को मौका दे सकता है या नहीं। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम ऐसे 3 विकेट कीपर के बारे में बताने वाले हैं जिनका कैरियर Dinesh Karthik की वजह से संकट में आ गया है। इस लिस्ट में तीसरे पायदान पर नाम Sanju Samson का आता है। Sanju Samson का टीम इंडिया से अंदर बाहर होने का सिलसिला हमेशा जारी रहता है। चाहे श्रीलंका के खिलाफ पिछली सीरीज में भारतीय क्रिकेट टीम का हिस्सा तो जरूर रहे Sanju Samson, लेकिन अब दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ इन्हें चयनकर्ताओं द्वारा दरकिनार किया गया था। हालांकि दक्षिण अफ्रीका के बाद आयरलैंड के खिलाफ उन्हें मौका तो जरूर मिला, लेकिन वो भी तब जब प्रमुख खिलाड़ी बाहर है। Sanju Samson को बराबर मौके नहीं मिल पाना, जिसकी बड़ी वजह अब Dinesh Karthik माने जा सकते हैं, क्योंकि अगर वे टीम का हिस्सा नहीं होते तो Sanju Samson को ही प्राथमिकता दी जाती। Sanju Samson ने भारत के लिए 13 T20 match खेले हैं, जिसमें उन्होंने 174 रन बनाए हैं। बात की जाए संजू के हालिया प्रदर्शन की तो उन्होंने आईपीएल 2022 में 17 मैचों में 458 रन बनाए। जाहिर है कि Dinesh Karthik की वापसी के बाद Sanju Samson के करियर को बड़ा झटका लगा है। Sanju Samson की राह में रोड़ा बन चुके हैं Dinesh Karthik. इस लिस्ट में दूसरे पायदान पर नाम अनुज रावत का आता है। आईपीएल 2022 में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर के लिए सलामी बल्लेबाज की भूमिका निभाने वाले अनुज रावत भी भविष्य में टीम इंडिया के विकेटकीपर बनने की रेस में है। उत्तराखंड से आने वाले 22 वर्षीय युवा खिलाड़ी ने अपने फर्स्ट क्लास के पहले ही मैच में 71 रन की शानदार पारी खेली थी। वहीं आईपीएल 2022 में बाएं हाथ के इस बल्लेबाज ने अपने बल्लेबाजी की शैली से बखूबी प्रभावित किया है। 8 मैचों में 129 रन बनाए हैं। विकेट कीपिंग भी लाजवाब की रही है। अनुज रावत को इंडियन क्रिकेट टीम की ओर से बुलावा आ सकता था। अगर Dinesh Karthik टीम का हिस्सा नहीं होते तो बैकअप के तौर पे तो ये पक्का होते, लेकिन अब Dinesh Karthik की वजह से इन्हें बैकअप के तौर पे भी इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है। लेकिन इस लिस्ट में पहले पायदान पर नाम जितेश शर्मा का आता है। आईपीएल 2022 में पंजाब किंग्स की तरफ से खेलते हुए देखे जितेश शर्मा ने इस साल अपनी बल्लेबाजी और कीपिंग से सभी को बखूबी प्रभावित किया है। जितेश ने आईपीएल 2022 में 12 मैचों में 234 रन बनाए हैं। उनका स्ट्राइक रेट 163 का रहा है और उम्मीद की जा रही है कि अफ्रीका के खिलाफ होने वाली सीरीज में उन्हें टीम इंडिया में भी जगह मिलेगी, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। आयरलैंड के खिलाफ भी उन्हें मौका नहीं मिला और आगे भी मौके नहीं मिलने वाले हैं और इसकी वजह Dinesh Karthik रह सकते हैं, क्योंकि Dinesh Karthik होने की वजह से इन्हें बैकअप के तौर पे भी इस्तेमाल नहीं किया जा रहा है, वरना आईपीएल के प्रदर्शन के आधार पर इनकी जगह इन्हें मिल सकती थी। ये वो 3 युवा खिलाड़ी है जिनको बराबर मौके नहीं मिल पा रहे और इनकी जगह कहीं ना कहीं Dinesh Karthik ने घेरा डाल दिया है। इस बारे में आपकी क्या राय? ये तो हमारी राय थी हमारी नज़र में, लेकिन आपकी राय आप अपनी कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। बाकी फिलहाल इस वीडियो में इतना ही।